क्या बोलती public, welcome to tech 68। Friend, जितने भी mobile फ़ोन्स है उसमें एक Processor होता है और बहुत सारी कंपनीज होती है जिसके Processor मोबाइल्स में होते हैं। तो आज के video में दोस्तों मैं आपको बताऊंगा कि कौन सी कंपनी के कौन से Processor हमें mobile में मिलते हैं। तो सबसे पहले हम बात करेंगे qualcomm कंपनी की। तो Is video में मैं सिर्फ qualcomm के जितने भी snapdragon के Processor होते हैं उसकी Series क्या है, उस Series में कौन से notable mobile phones है, उस सब के बारे में बताऊंगा। अगर दोस्तों आपको वीडियो पसंद आए तो सब्सक्राइब करना ना भूले। दोस्तों सबसे पहली हमारी Series है qualcomm snapdragon की, वो है 400 Series. दोस्तों ये एंट्री लेवल की Series है, जितने भी स्मार्टफोन होते हैं एंट्री लेवल के स्मार्टफोन होते हैं वो इस Series में लॉन्च होते हैं। snapdragon का 439, Qualcomm snapdragon 450, 460, 480, ये सब जितने भी snapdragon के Processor है आपको 400 की Series में मिलते हैं। तो जो भी mobile phones में या स्मार्टफोन्स में आपको ये Processor मिलते हो 439, 460, 480, 450, तो आप समझ सकते हैं कि ये 400 Series के एंट्री लेवल के Processor है। इसके अलावा दोस्तों कौन-कौन से ऐसे notable mobile phones है जिसके अंदर आपको इस Series के Processor मिलते हैं, वो है OnePlus Nord N hundred, Moto X seven plus, Xiaomi Redmi eight A और Nokia X twenty. इन सब मोबाइल्स में आपको 400 Series के Processor मिलते हैं। अब आते हैं हमारे नेक्स्ट Series पे, वो है snapdragon 600 वाली Series. तो ये दोस्तों वैल्यू फॉर मनी वाली Series है, या आप इसे कह सकते हैं मिड लेवल वाली Series है। इसमें आपको कौन-कौन से Processor मिलते हैं आपकी स्क्रीन पे आप देख सकते हो, 632, 636, 662, 665, 670, 675 और 690, ये सारे जो Processor है वो आपको इस Series में मिलते हैं। तो कौन से भी mobile में अगर आपको ये सब Processor मिले तो समझ जाना कि ये 600 Series वाले Processor है, वैल्यू फॉर मनी वाले Processor है, या आप कह सकते हो मिड लेवल वाले Processor है। कौन से ऐसे mobile phones है, notable mobile phones है जिसमें आपको ये Processor मिलते हैं, वो है OnePlus Nord N ten, Nokia 5.3, Moto G three power और Poco X three. इन सब mobile phones में आपको ये Processor 600 Series वाले Processor मिलते हैं। तो दोस्तों अभी तक हमने 400 Series और 600 Series के ऊपर बात कर ली है। अब आगे बढ़ते हैं और नेक्स्ट Series पे बात करते हैं। Qualcomm snapdragon 700 Series, ये हमारी नेक्स्ट Series है। दोस्तों मिडल लेवल और जो फ्लैगशिप लेवल है, ये दोनों का गैप जो है वो बहुत ही बड़ा है। इसे ब्रिज करने के लिए ये अपर मिड लेवल वाली Series है जिसे हम कहते हैं 700 Series. इसमें दोस्तों आपको कौन-कौन से Processor मिलते हैं वो आप अपने स्क्रीन पे देख सकते हो। Qualcomm snapdragon 730, 730G, 732G, 750G, 765, 765G, 768G, 780G। जो 780G है Qualcomm snapdragon 780G, वो सबसे लेटेस्ट है 700 Series में। इसके अलावा दोस्तों कौन से ऐसे notable mobile phones है जिसमें 700 Series के Processor लगे हुए हैं, वो हैं Google Pixel 5, OnePlus Nord, Samsung Galaxy A52, और नोकिया 8.3। इन सब mobile phones में आपको 700 Series के processor मिलेंगे। Qualcomm snapdragon 800 Series ये फ्लैगशिप Series है, इसके ऊपर कोई Series नहीं है अभी तक, और इसमें जितने भी processor है वो बहुत ही पावरफुल होते हैं। कौन कौन से processor है वो आप अपने स्क्रीन पे देख सकते हो। 855, 855G, 860, 865, 865G, 870 और 888। ये जो 888 है वो qualcomm का सबसे पावरफुल स्मार्टफोन का processor है। इससे पावरफुल कोई दूसरा processor अभी तक नहीं है ये वीडियो बनाने तक। कौन कौन से mobile phones है जिसके अंदर 800 Series के processor मिलते हैं वो भी देख लेते हैं। Xiaomi Mi 11, OnePlus 9 series, Asus ROG Phone 5, Sony Xperia 1 Mark 3, इन सारे mobile फोन में आपको 800 Series के processor मिलते हैं। सबसे पहले मैंने आपको एंट्री लेवल Series बताई जो 400 है, उसके बाद मैंने आपको मिड लेवल Series बताई जो 600 Series है, उसके बाद आपको मैंने अपर मिड लेवल Series बताई जो 700 है, और जो फ्लैगशिप Series है वो है 800। तो आपको दोस्तों कुछ आइडिया तो मिल गया होगा। जब भी आप mobile फ़ोन लेने जाओगे तो आप सिर्फ mobile के processor को देख के बता सकते हो कि ये कौन से Series में है। तो नेक्स्ट पार्ट में दोस्तों मैं मीडियाटेक के जितने भी processor होते हैं उसके बारे में बात करूंगा। तो इसी के साथ दोस्तों दी एंड होता है Qualcomm snapdragon processor के Series के बारे में। अगर दोस्तों आपको वीडियो पसंद आया तो लाइक शेयर कमेंट करना ना भूले, सब्सक्राइब करना ना भूले, बेल आइकन को जरूर दबाएं फ्यूचर नोटिफिकेशंस के लिए। Thank you.